नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे और आपकी uppcl tg2 की परीक्षा की तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, uppcl tg2 की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने electrician theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की है, जो कि दोस्तों ये प्रश्न यूथ कंपटीशन के बुक से लिए गए हैं। दोस्तों ये विभिन्न एग्जाम में पूछे गए प्रश्न होंगे, जैसे कि uppcl tg2, uprvunl, drdo, NPCIL, NFL, NFC आदि एग्जाम में पूछे गए ये प्रश्न हैं। दोस्तों drdo का एग्ज़ाम लगा है, उसके लिए भी ये महत्वपूर्ण साबित होंगे, जो कि अभी इसकी रिजेक्टेड लिस्ट आ चुकी है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ इसे देख लें, कहीं आपका नाम रिजेक्ट तो नहीं हो गया है। चलिए आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए इन प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा प्रश्न है जो कि थ्री फेज ट्रांसमिशन लाइन एक सेंटीमीटर त्रिज्या के चालकों का उपयोग करती है और जो सममित रूप से चार मीटर की दूरी पर है, वह मतलब हवा की डाइइलेक्ट्रिक सामर्थ्य तीस किलो वोल्ट पाँच सेंटीमीटर है। वह प्रति वह लाइन वोल्टेज किसके बराबर है जिस पर कोरोना होता है। दोस्तों आप हमारे क्लास में पेन कॉपी लेकर ज़रूर बैठा करें, सवाल अपने आप हल किया करें। दो जो क्योंकि दोस्तों इसमें काफ़ी लंबे सवाल हैं और इन्हें हम हल कराने लगेंगे तो आपकी परीक्षा तक ये सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। दोस्तों हम इसमें बता दें, आप इसमें हल करोगे तो आपका जो उत्तर आएगा ऑप्शन नंबर डी तीन सौ ग्यारह के वी सही उत्तर होगा। चलिए अगर आप नहीं हल कर पा रहे हैं तो इसमें से देख लीजिए ये यहाँ पर कैसे हल दिया गया है, यहाँ से आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, लंबी ट्रांसमिशन लाइन का वोल्टेज रेटिंग क्या है? Right answer option number D सौ के वी ए से अधिक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगले प्रश्न जाने से पहले यहाँ पर मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देना चाहता हूँ, जो कि दोस्तों लघु ट्रांसमिशन लाइन में जो है बीस के वी से लेकर पचास के वी तक होता है, इसकी दूरी जो है अस्सी किलोमीटर दूरी तक होता है। और मध्यम ट्रांसमिशन लाइन में जो है पचास के वी से सौ के वी तक, ये इसकी दूरी जो है अस्सी से एक सौ साठ किलोमीटर तक होती है। दीर्घ ट्रांसमिशन लाइन में जो है सौ के वी से लेकर यानी सौ किलो वोल्ट से लेकर अधिक, इससे अधिक दोस्तों इसकी जो दूरी होती है एक सौ साठ किलोमीटर से अधिक होती है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, कंडक्टर को स्लॉट से बाहर आने से रोकने के लिए कौन सी सामग्री प्रयुक्त की जाती है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बैम्बू इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है। दोस्तों यहाँ पर अधिक जानकारी आप खुद से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, यदि इलेक्ट्रिक ट्रांसमिशन लाइन के लाइव कंडक्टर गिर के जमीन को छूते हैं तो निम्न में से कौन सी घटना होगी? Right answer option number D, current भूमि में प्रवाहित होगी। ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अधिक जानकारी आप खुद से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, ट्रांसमिशन लाइन केबल में मौजूद चार्जिंग करंट क्या है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, वोल्टेज को 90 डिग्री से लीड करता है। ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है, विद्युत चुम्बकीय कारण से हुआ कम आवृत्ति और उच्च आवृत्ति बाधा के संतोषजनक निर्वहन के लिए पैनल्स किस से जुड़े होते हैं? दोस्तों आपका सही उत्तर है option number A, bonding band. ये इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है, भारत में अधिकांश उच्च वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइनें हैं। राइट आंसर ओवरहेड लाइनें। अगले पर चलते हैं। अगले पर जाने से पहले ट्रांसमिशन वोल्टेज दोस्तों देख सकते हैं तैंतीस की के वी और छाछठ के वी, एक सौ बत्तीस के वी और दो सौ बीस के वी और चार सौ के वी और सात सौ पैंसठ के वी तक होते हैं। भारत में ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन की अधिकतम वोल्टेज जो है सात सौ पैंसठ किलो वोल्ट तक होती है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है, डीसी electrical power transmission का मुख्य लाभ निम्नलिखित में से कौन सा है? Right answer option number B, इसके लिए केवल दो वायरों की आवश्यकता होती है। ये इसका सही उत्तर है। दोस्तों डीसी में प्रेरकता न होने के कारण एसी की अपेक्षा कम वोल्टेज ड्रॉप होता है और डीसी में स्किन प्रभाव नहीं होता है, इसलिए कम चालक पदार्थ की आवश्यकता होती है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, जब एक शहर से दूर कोई क्षेत्र बाहरी इलाका रिसीविंग स्टेशनों से लाइनों द्वारा जोड़ा जाता है तो उसे क्या कहते हैं? Right answer option number A, secondary transmission. अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है। यहाँ पर देख सकते हैं, सभी अर्थ वायर्स और अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर्स आमतौर पर निम्नलिखित में से किस विकल्प के बने होते हैं? Right answer option number B, galvanised steel से। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप अधिक जानकारी डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, कम वोल्टेज पर बिजली उत्पादन और उच्च वोल्टेज पर बिजली संचरण का मुख्य कारण क्या है? Right answer option number D, generator के इंसुलेशन लागत वोल्टेज के साथ बढ़ जाती है। ये इसका सही उत्तर है दोस्तों। जिसमें जिससे उत्पादित वोल्टेज रूट थ्री गुना अधिक होता है तो संचरण वोल्टेज अथवा लाइन वोल्टेज होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है, ओवरहेड लाइन कंडक्टर पर क्रॉस कंडक्टर का क्रॉस सेक्शनल क्षेत्र थ्री स्क्वायर सेंटीमीटर है और 150 मीटर के एक स्पैन के लेवल स्पोर्ट्स के समर्थित है। यदि कंडक्टर का विशिष्ट भार अठहत्तर सौ किलोग्राम अपान सी यू एम है और कार्यरत प्रतिबल एक हज़ार किलोग्राम अपान स्क्वायर सेंटीमीटर है तो कार्यरत तनाव कितना होगा? दोस्तों आप इसे हल करेंगे तो आपका उत्तर निकल कर आएगा जो कि तीन हज़ार के जी। दोस्तों यहाँ पर हल किया गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो कि आपका अगला प्रश्न है, विद्युत उपकरण में इंसुलेटर की मुख्य भूमिका किस से सुरक्षा करना है? Right answer option number C, electrical conductor से। अगले प्रश्न पर चलते हैं, अंतिम खंभे यानी इंड पोल के बाद बढ़ाए गए केबल का क्या उपयोग है? Right answer option number B, खंभे को झुकने से बचाने के लिए। अगले प्रश्न पर चलते हैं, three phase star configuration configuration motor में होता है। Right answer option number C, three hot one neutral और वन ग्राउंड वायर। दोस्तों ये देख सकते हैं थ्री फे स्टार मतलब स्टार संयोजित मतलब स्टार होता है ये, और डेल्टा जो होती है आप ऐसे देख सकते हैं ये डेल्टा डेल्टा प्रकार का होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो कि आपका अगला प्रश्न है, सुरक्षा के आई ई नियम के अनुसार स्वीकार्य आवृत्ति भिन्नता क्या है? राइट आंसर तीन प्रतिशत। अगले प्रश्न पर चलते हैं, पारेषण प्रणाली ट्रांसमिशन सिस्टम में फीडर विद्युत भेजता है। Right answer option number B, distributor. अगला प्रश्न है, लंबी दूरी का वितरण पारेषण यानी पावर ट्रांसमिशन डैश डैश पर किया जाता है। राइट आंसर उच्च वोल्टता। अगला प्रश्न है, पावर ट्रांसमिशन में टावर का कार्य डैश डैश का सपोर्ट करना होता है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सक्रिय कंडक्टरों और जमीन के बीच पर्याप्त क्लियरेंस बनाए रखने के लिए। अगला है, विद्युत वितरण खंभों के लिए उपयोग किए जाने वाले इंसुलेटर रिंग डैश डैश से बने होते हैं। सही उत्तर है सेरेमिक से बने होते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो कि आपका अगला प्रश्न है, लघु संचरण लाइन पर फेज फॉल्ट के लिए डैश डैश टाइप की रिले को प्राथमिकता दी जाती है। सही उत्तर है प्रतिघात टाइप की। दोस्तों इसमें जो है मध्यम लाइन में प्रतिबाधा रिले का प्रयोग किया जाता है, लंबी लाइन में मेहर यानी रिले का प्रयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न है, हाई टेंशन संचरण लाइन के प्रारंभ में आमतौर पर प्रयोग होने वाला कनेक्शन कनेक्शन का प्रकार है। सही उत्तर है डेल्टा स्टार, ये इसका सही उत्तर है। और दोस्तों डेल्टा स्टार कनेक्शन से उच्च वोल्टता प्राप्त होती है, जिससे प्रति फेज विद्युत रोधन की आवश्यकता होती है। डेल्टा स्टार का प्रयोग विद्युतीय वितरण लाइनों में भी करते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। इस्पात के खंभों को किससे बचाने के लिए इन पर पेंट किया जाता है? सही उत्तर है जंग से। अगला प्रश्न है, यूटिलिटी पोल निम्नलिखित में से किसे सहारा देने के लिए उपयोग किए जाने वाला खंभा का खंभा या कॉलम पोस्ट है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सिरोपरी विद्युत लाइन, फाइबर ऑप्टिक केबल केबलों और मार्ग प्रकाश लाइटों को। ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, जो कि आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, कोरोना का एक नुकसान है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, शक्ति हानि होती है। दोस्तों इसका फार्मूला आप देख सकते हैं। और अगले अगला चलते हैं, यहाँ कुछ पॉइंट दिए हैं जो कि पॉइंट देख लीजिए। कोरोना के कारण वैद्युत शक्ति हानियाँ बढ़ जाती हैं, जिसके संचरण जिसके कारण संचरण लाइनों की दक्षता घट जाती है। कोरोना के कारण चालकों में पृष्ठ खुरदुरा हो जाता है और कोरोना के कारण तृतीय हार्मोनिक्स उत्पन्न होती है, जिससे धारा का अजवक्रीय तरंग प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है, प्राथमिक ग्रिड सब स्टेशन में right answer option number B, वितरण और सर्विस लाइन के लिए आवश्यक वोल्टेज की आपूर्ति के लिए वोल्टेज कम किया जाता है। ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए में से स्किन इफेक्ट की घटना किससे मिलती है? राइट आंसर चालक धातु में। अगला प्रश्न है, किस वोल्टेज के ऊपर सस्पेंशन प्रकार का इंसुलेटर इस्तेमाल किया जाता है? राइट आंसर तैंतीस किलो किलो वोल्ट का। दोस्तों जो इंसुलेटर मुख्य तीन मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, जैसे कि pin insulator, suspension insulator, strain insulator प्रकार के होते हैं। पिन प्रकार का विद्युत रोधन डैश डैश से अधिक वोल्टता के लिए प्रयुक्त नहीं होता है। राइट आंसर तैंतीस किलो वोल्ट से अधिक। अगला प्रश्न है, दो संचरण तारों के बीच कोरोना होता है जब उनमें, right answer option number C, उच्च विभवांतर हो। अगला प्रश्न है, कोरोना का प्रक्षेपण निम्न पर होता है। सही उत्तर केवल एसी संचरण लाइनों में होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, बस बार में प्रयोग की जाने वाली धातु है। Right answer option number B aluminium. Overhead वितरण लाइनों में केबल का क्या लाभ है? Right answer option number D भीड़ भाड़ वाले इलाके में प्रयोग किया जा सकता है। ये इसका सही उत्तर है, ओवरहेड वितरण लाइनों का। अगला प्रश्न है, ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में सबसे सामान्य किस्म का दोष होता है। Right answer option number B single line भूदोष होता है। अगला प्रश्न है, ओवरहेड लाइन के लिए भारतीय विद्युत नियम 1956 के अध्याय अध्याय का आठ का नियम चौहत्तर निम्नलिखित के संबंध में है। Right answer option number C सामग्री और सामर्थ्य, ये इसका सही उत्तर है। दोस्तों अधिक जानकारी यहाँ से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, फेरांटी प्रभाव होता है। Right answer option number A अब शून्य लोड पर प्रेषक छोर वोल्टेज की अपेक्षा ग्राही छोर वोल्टेज अधिक होती है, ये इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हैं। अगले प्रश्न जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। आ, आपको यहाँ पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, सिरोपरी लाइन पर चालकों को जोड़ने वाली स्लीव्स किस धातु की बनी रहती है? Right answer option number B चालक की धातु की। अगला प्रश्न है, एक संचरण लाइन यानी ट्रांसमिशन लाइन में उपकेंद्र सब स्टेशन पर थ्री फेज ट्रांसफार्मर का कौन सा कनेक्शन किया जाता है? सही उत्तर है option number A star delta का। अगला प्रश्न है, सिरोपरी लाइन में उपयोग होने वाली इस्पात में नलिकाकार पोल कितनी दूरी पर होते हैं? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी पचास से अस्सी मीटर होते हैं। दोस्तों जो लकड़ी के खंभे होते हैं ये चालीस से पचास मीटर की दूरी पर होते हैं। ट्यूबलर खंभे यानी नालिकाकार पोल खंभे होते हैं जो पचास से अस्सी होते हैं। आरसीसी का जो खंभा होता है वो साठ से सौ मीटर की दूरी पर लगाते हैं और स्टील यानी स्टील सेक्शन अस्सी से सौ मीटर के बीच इसकी दूरी होती है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न है, सीधे हाई टेंशन लाइन के खंभों पर किस प्रकार के रोधी यानी इंसुलेटर लगाए जाते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी निलंबन, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, दोस्तों, ये विद्युत रोधकों का प्रयोग उच्च वोल्टेज जो 33 किलो वोल्ट से लेकर 800 किलो वोल्ट तक की उच्च सिरोपरी लाइनों में प्रयुक्त किया जाता है। अगला है, स्टे वायर में किस टाइप का इंसुलेटर प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर है एक टाइप का, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं और अधिक जानकारी यहाँ से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से उच्च वोल्टेज से क्षरण के लिए सबसे अच्छा उपकरण कौन सा है? सही उत्तर है ओवरहेड ग्राउंड वायर। अगला प्रश्न है, सर्विस लाइन के लिए निम्नलिखित में से किस खंभे को प्राथमिकता दी जाती है? सही आंसर है आरसीसी। दोस्तों, जो ये यह RCC cement, stone dust, concrete तथा लोहे के सरिये से बनाया जाता है, जो कि काफ़ी मजबूत होता है। खंभे से तिरछा भुजा लगाने का प्रयोजन है। Right answer option number B, insulator लगाना। अगला है, रेलवे यात्री कोच की बिजली और पंखे के लिए पावर सप्लाई होती है। सही उत्तर है डीसी धारा। अगला है, जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है, थ्री फेज डिस्ट्रीब्यूशन का न्यूट्रल यदि अर्थ यानी अर्थ न किया जाए तब विभिन्न फेजों में voltage. Right answer option number B, हल्के भार वाले फेज में बढ़ेगी। अगला है, three phase four wire system के लिए अर्थ न्यूट्रल का तार का रंग होता है। सही उत्तर है काला होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। गलियों में निम्न निम्न और मध्यम वोल्टेज लाइनों की भूतल से ऊंचाई कम से कम होनी चाहिए। सही उत्तर है 19 फीट। अगला प्रश्न है, उच्च वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइनों में सबसे ऊपर का चालक है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भू संपर्कित चालक। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है, बस बार के लिए आमतौर पर निम्नलिखित पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एल्युमिनियम का। अगले प्रश्न पर, अति उच्च वोल्टेज ईएचवी संचरण में गुच्छित चालकों में क्या मिलता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, घटी हुई वोल्टेज प्रवणता। अगला प्रश्न है, सप्लाई लाइन के लिए आर पार एक कैपेसिटर लगाया जाता है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, शक्ति गुणांक बढ़ाने के लिए। अगला प्रश्न है, आरसीसी टावरों के लिए वोल्टता सामान्यतः डैश डैश होती है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, ग्यारह केवी से लेकर तैंतीस केवी तक।
अगला प्रश्न है, ई एच वी संचरण में निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेटर इंसुलेटर प्रयुक्त होता है? राइट आंसर डिस्क इंसुलेटर। दोस्तों ये थे आपके प्रश्न जो कि हमने इसमें लगभग पचास प्रश्न किए। आ, कल इसका और अगला वीडियो आएगा। एक वीडियो आने के बाद लगभग इसके सारे प्रश्न इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसमिशन के समाप्त हो जाएंगे, जो कि हम इसके बाद हम ट्रांसफार्मर चैप्टर पर चलेंगे, जो कि वो काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, वहाँ से काफ़ी सवाल पूछे जाते हैं। दोस्तों आपकी मान लो drdo का एग्ज़ाम होने वाला है, यहाँ से काफ़ी प्रश्न पूछे जाने हैं, आप यहाँ से तैयारी ज़रूर करें ताकि आपको एग्ज़ाम में महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिल सकते हैं यहाँ से। दोस्तों लगभग यहीं से पूरे प्रश्न पूछे जाएंगे, लगभग अस्सी से नब्बे प्रतिशत यहीं से आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रहेगा, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।